आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक दलों की तैयारियां शुरू हो गई हैं। बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए से मुकाबले के लिए 26 विपक्षी दल एकजुट हो गए हैं। उधर एनडीए भी लगातार तीसरी बार सत्ता में काबिज होने की फिराक में है और वो कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहता। इस सब के चलते सियासी हलचल भी बढ़ गई है और इस बीच एक सर्वे किया गया और लोकसभा चुनाव को लेकर लोगों की राय पूछी गई। सर्वे में जो आंकड़े सामने आए वो बेहद चौंकाने वाले थे। क्या कहते हैं आंकड़े? सर्वे के आंकड़ों के मुताबिक चार राज्यों में एनडीए को जीरो यानी एक भी सीट नहीं मिलेगी। इनमें मणिपुर राज्य भी शामिल है, जहां तकरीबन तीन महीनों से जारी हिंसा के चलते विपक्ष केंद्र सरकार पर हमलावर है। मणिपुर के अलावा केरल, आंध्र प्रदेश और पंजाब भी शामिल है। आंकड़ों में कहा गया है, इन राज्यों में एनडीए को एक भी सीट मिलने की उम्मीद नहीं है। केरल केरल की 20 लोकसभा सीटों पर किए गए सर्वे के मुताबिक एनडीए को एक भी सीट मिलने की उम्मीद नहीं है, जबकि विपक्षी गठबंधन इंडिया को सभी 20 सीटों पर जीत मिल सकती है। आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश की 25 लोकसभा सीटों के लिए चुनाव होना है। सर्वे में जो आंकड़े सामने आए हैं उसके मुताबिक आंध्र प्रदेश की 25 सीटों में से एनडीए को एक भी सीट मिलने की उम्मीद नहीं है। सर्वे में कहा गया है कि इंडिया को भी कोई नहीं मिलेगी, जबकि अन्य दलों को 25 सीटों पर जीत मिलने की उम्मीद है। पंजाब पंजाब की तेरह लोकसभा सीटों पर किए गए सर्वे के मुताबिक यहां पर भी एनडीए को एक भी सीट मिलने वाली नहीं है, जबकि इंडिया सभी तेरह सीटें जीत सकता है। मणिपुर में तीन मई से हिंसक घटनाएं हो रही हैं। इस बीच किए गए सर्वे में एनडीए को राज्य की एक भी लोकसभा सीट पर जीतते नहीं दिखाया गया, जबकि दोनों सीटों पर इंडिया को जीत मिल सकती है। उधर महाराष्ट्र में शिवसेना के राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन से अलग होने के बाद कई राजनीतिक गतिविधियां देखने को मिली। इसके बाद शिवसेना दो भागों में बटी। एक एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री बने और हाल ही में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी में दरार आ गई, जिसके बाद अजीत पवार बीजेपी के नेतृत्व वाली सरकार में शामिल होकर मंत्री बने। अब सवाल उठता है कि अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव में क्या ये दोनों बीजेपी के लिए फायदे का सौदा साबित होंगे और क्या उद्धव ठाकरे वाली शिवसेना बीजेपी को नुकसान पहुंचा सकती है? ये तो समय ही बताएगा। लेकिन इस बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएं। और अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।